हेलो एवरीवन, आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागत है। आज हम बात करेंगे endlineassessment के अंदर बच्चे को किस प्रकार Level दें। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि तीन Level है, जो एक है एट ग्रेड, दूसरा है फाइव और सिक्स और तीसरा है Level फोर। अगर आपके endlineassessment में तीन Level है तो इनमें से आप कौन सा देना है और किस प्रकार देना है, तो चलिए आइए देखते हैं। तो सबसे पहले देखिए, मैंने यहाँ पे एक जो वर्कबुक में endlineassessment का टेस्ट लिया है और उसमें मैंने Level दिया है एट ग्रेड, यानी बच्चा कक्षा स्तर के अनुरूप है। तो मैंने यहाँ Remark में भी लिखा है, तो आपको Remark भी देना है और ग्रेड पे भी निशान लगाना है। अगर एट ग्रेड है तो आप उस पर दें, यानी इस बच्चे ने सभी टेस्ट के जो सभी क्वेश्चन हैं वो बहुत अच्छी तरीके से हल किए हैं, सभी क्वेश्चन सही हैं, बच्चा कक्षा स्तर के अनुरूप है, वो किताब पढ़ना भी जानता है। तो इस बेस पर मैंने उसे एट ग्रेड दिया है। तो आप अगर बच्चा इस तरीके की परफॉर्मेंस कर रहा है तो आप उसे एट ग्रेड दीजिए। फिर बात आती है कि बच्चा अगर इससे कम कर रहा है, अगर बच्चा जैसे सेवन्थ क्लास का है और थोड़ा कम जानता है तो उसे आप फाइव या सिक्स का जो Level है उसमें रखें, क्योंकि बच्चा सेवन्थ क्लास में है लेकिन उसके सीखने का स्तर जो है वो कक्षा छः और पाँच के अनुरूप है, तो आप उस Level में देंगे, पाँच या छः में देंगे। और इसके बाद अगर बच्चा बिल्कुल भी नहीं जानता है या किताब वो बिल्कुल भी नहीं पढ़ सकता, उसने किसी प्रकार का कोई क्वेश्चन हल नहीं किया है, तो आप उसे Level फोर में डालेंगे। अब बात आती है कि Remark जो है वो किस तरीके से देना है। अगर बच्चा कक्षा के अनुरूप है तो आप इस तरीके से Remark डाल सकते हैं कि बच्चा जो है वो कक्षा स्तर के अनुरूप है। तो इसके बाद देखते हैं कि बच्चा कक्षा स्तर के अनुरूप ना हो तो हम किस तरीके का उसमें Remark डालेंगे। तो ये देखिए नेक्स्ट पेज जो है इसमें दिखाया गया है कि बच्चे ने जो है endlineassessment के टेस्ट में बिल्कुल भी जो क्वेश्चन है वो बिल्कुल कम हल किए हैं और ज़्यादातर उसने गलतियाँ उसमें काफ़ी सारी की हैं। तो इस बेस पर उसे जो है Remark इस हिसाब से दिया गया है कि बच्चे का जो कक्षा स्तर है वो उसके अनुरूप नहीं है, उसका कक्षा स्तर Level पाँच और छः के अनुरूप है। तो इस तरीके से हमें उसे Remark देना है। हम जैसे उसको ये भी लिख सकते हैं हम कि बच्चा प्रयास कर रहा है लेकिन उसका कक्षा स्तर जो है वो पाँच और छः के अनुरूप है, यानी हमें इससे इस तरीके से भी लिख सकते हैं। जैसे मैंने लिखा है आप उसे ऐसे भी लिख सकते हैं, या आप जो नहीं शब्द है वो आप प्रयोग ना करें तो भी अच्छा है। नहीं का प्रयोग ना करते हुए आप अगर लिखना चाहते हैं, नहीं का प्रयोग आपको नहीं करना है तो आप ऐसे लिख सकते हैं कि बच्चा प्रयास कर रहा है, बच्चा प्रोत्साहित हो रहा है, तो आप उसमें Level डाल सकते हैं कि पाँच या छः के Level का है या चार के Level का है, तो सुधार की आवश्यकता है, सुधार अपेक्षित है, आप ऐसे करके कुछ भी Remark डाल सकते हैं। और नीचे आप जहाँ टिप्पणी लिखनी है वहाँ भी आप डाल सकते हैं कि पूरे पेज में उसने किस तरीके से क्वेश्चनों को हल किया है।
धन्यवाद। इस तरीके की जो वीडियो है उससे जुड़े रहिए और आपको कुछ और भी जानकारी चाहिए तो आप प्लीज़ कमेंट करिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।